हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं marble flooring design Imran. दोस्तों आज के वीडियो में आपके लिए लेके आए हैं ग्रेनाइट का फ्रंट डिज़ाइन। अगर आपको अपने घर का फ्रंट डिज़ाइन बनवाना है दोस्तों तो आप इस वीडियो से एक आइडिया ले सकते हैं। इसके अंदर मैं आपको एक पूरे घर का फ्रंट डिज़ाइन दिखाने जा रहा हूं, जिसके अंदर आप पिलर देख सकते हैं। चौरस हमने पिलर बनाए हैं, राउंड के अंदर हमने पिलर बनाए हैं और इसके अंदर ग्रेनाइट पत्थर लगाया है, टाइल्स लगाई है और Marble लगाया है। तो दोस्तों Marble, ग्रेनाइट और टाइल्स अगर आप इनको भी खरीदते हैं तो आपको किस रेट में मिलेंगे, और हमने जो यूज़ में ग्रेनाइट पत्थर लिया है, Marble लिया है और टाइल्स ली है, तो कौन सी टाइल्स है, कौन सा Marble है और कौन सा ग्रेनाइट पत्थर है, तो इसकी आपको एक पूरी जानकारी देने वाला हूँ। रेट भी आपको बताऊँगा, तो आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहें। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल के आइकन को जरूर दबाएं, इससे हमारे नए वीडियो की अपडेट आपको लगातार मिलती रहेगी। और वीडियो पसंद आए दोस्तों तो लाइक करें, अपने दोस्तों में आगे शेयर करें। तो चलिए अब दोस्तों आप देख सकते हैं जैसे कि ये जो पिलर हमने बनाए हैं ये छोटे हाइट के अंदर पिलर हमने बनाए हैं। तो ये मेन गेट जो आ रहा है तो मेन गेट के लेफ्ट और राइट की तरफ हमने दो पिलर बनाए हैं। इसको पूरा राउंड के अंदर बनाया है और इसके ऊपर जो हमने पत्थर यूज में लिया है वो Marble यूज में लिया है। ये कौन सा Marble है वो भी मैं आपको बताऊंगा और किस रेट में मिलता है वो भी मैं आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं इसकी जो गोलाई हमने बनाई है, तो गोलाई के ऊपर जो हमने इसकी जो पट्टी कटिंग की है वो एक इंच की Marble की पट्टी कटिंग की है और जो ग्रेनाइट की पट्टी जो आ रही है दोस्तों वो हमने पाँच एम एम की कटिंग की है। और इसका जो टॉप आ रहा है वो पूरा ग्रेनाइट का बनाया है और टॉप की थ्री पीस मोल्डिंग भी बनाई है। अब आप देख सकते हैं ये जो मेन गेट है, मेन गेट के पिलर हैं। इन पिलर को चौरस पिलर बोलते हैं। और इसके अंदर जो व्हाइट आप जो चिप देख रहे हैं दोस्तों, ये जो विट्रीफाइड टाइल्स जो आती है व्हाइट कलर के अंदर पूरी जो व्हाइट आती है, तो उसकी विट्रीफाइड टाइल्स की हमने एक इंच की पट्टी कटिंग करके और ये डिज़ाइन बनाई है। तो इसके अंदर पूरा ग्रेनाइट और टाइल्स लगा के इस पिलर को बनाया है। और इस पिलर की जो धार आ रही है, धार के ऊपर हमने दांता मोल्डिंग भी बनाई है, वो भी मैं आपको थोड़ा नज़दीक से दिखाऊंगा। अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि लेफ्ट और राइट की तरफ हमने दो राउंड के अंदर पिलर बनाए हैं। जैसे इसकी जो हाइट है वो तीन फीट की है। अब भी आपने एक पिलर देखा और दूसरा पिलर आप देख सकते हैं स्टेयरकेस के पास में। तो ये जो पिलर है इस प्रकार का आप डिज़ाइन अपने फ्रंट के बाहर बनवा सकते हैं। अब दोस्तों अब मैं आपको बता दूं जैसे कि ये जो Marble है ये कौन सा Marble है। ये जो Marble है दोस्तों ये डूंगरी का Marble है जो मकराने के अंदर मिलता है। और इसकी जो अगर रेट की हम बात करें, अगर आप इस प्रकार का Marble खरीदते हैं, जैसे कि आप इसकी चमक देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी चमक है इसके अंदर। और इसके ऊपर आप ग्रेनाइट पॉलिश, डायमंड और मिरर पॉलिश भी आप इसके ऊपर करवा सकते हैं। मिरर पॉलिश जो होती है दोस्तों इससे भी ज़्यादा इसके अंदर चमक आती है, इसको बोलते हैं मिरर पॉलिश। तो अगर आप इस प्रकार का जो डूंगरी Marble अगर खरीदते हैं दोस्तों तो आपको डेढ़ सौ रुपये से रेट इसकी इसकी स्टार्टिंग होगी और जिस हिसाब से आप क्वालिटी लेंगे उस हिसाब से उसकी रेट बढ़ती रहेगी। अब मैं आपको बता दूं कि जो Marble जो आता है डूंगरी Marble, इसके अंदर तीन क्वालिटी आती है। एक तो आता है डूंगरी, एक आता है चक डूंगरी और एक आता है कुंभारी डूंगरी। तो इन तीनों की रेट अलग होती है दोस्तों। जिस हिसाब से आप पत्थर की क्वालिटी लेंगे उस हिसाब से आपकी भी जो रेट है वो बढ़ती रहेगी। अब हम बात कर लेते हैं जैसे कि जो ग्रेनाइट आप देख रहे हैं सामने की तरफ, इसको हम कार्बन ब्लैक बोलते हैं। ये जो ग्रेनाइट होता है दोस्तों पूरा ब्लैक होता है और इसको कार्बन ब्लैक बोला जाता है। तो इस प्रकार का अगर आप ब्लैक ग्रेनाइट खरीदते हैं जो फुल ब्लैक होना चाहिए, तो इसकी जो रेट स्टार्टिंग होती है वो साढ़े तीन सौ रुपये स्क्वायर फीट से स्टार्टिंग होती है और इस हिसाब से इसकी भी रेट बढ़ती रहती है। तो ये लगभग आपको साढ़े तीन सौ से लगा के चार सौ रुपये, साढ़े चार सौ रुपये फीट के अंदर आसानी से मिल जाएगा। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं फ्रंट टाइल्स की। फ्रंट के ऊपर जो हमने टाइल्स लगाई है दोस्तों ये ग्लास टाइल्स है और ग्लास टाइल्स जो है दोस्तों इसकी जो रेट है पैंतीस रुपये स्क्वायर फीट की हमने टाइल्स लगाई है और इसका जो कलर है दोस्तों वो हल्का क्रीम कलर है। टाइल्स अगर आपके पास में जैसे बजट कम है दोस्तों, फ्रंट की जो टाइल्स मिलती है कई अलग अलग रेट के अंदर मिलती है। अगर आपके पास में बजट कम है दोस्तों तो इससे आपको कम बजट के अंदर भी आपको टाइल्स मिल जाएगी। और टाइल्स की जो रेट स्टार्टिंग होती है वो लगभग बीस रुपये से लगा के और पैंतालीस पचास रुपये फीट तक की टाइल्स फ्रंट की आपको अच्छी से अच्छी क्वालिटी के अंदर मिल जाएगी और इससे भी हैवी टाइल्स आती है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं जैसे कि इसका जो फ्रंट का जो मेन गेट आ रहा है दोस्तों, तो यहाँ पे हम घर के अंदर जैसे ही एंटर करते हैं वहाँ पे जैसे welcome जो लिखा हुआ होता है, तो हमने यहाँ पे कुछ अलग ही डिजाइन दी है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे ही हम घर के अंदर एंटर करेंगे तो यहाँ पे जो welcome लिखा हुआ होता है इस जगह पे हमने चौरस डिजाइन डब्बी के अंदर बनाई है। तो इस प्रकार की डिजाइन आप भी बनवा सकते हैं एंटर की जैसे welcome की जगह। तो दोस्तों ये काफ़ी खूबसूरत है डिज़ाइन इसका। हमने आपको टाइल्स की रेट बताई है और ये जो मार्बल अगर इस प्रकार से आप खरीदते हैं तो ये डूंगरी मार्बल है, तो आपको लगभग ये डेढ़ सौ रुपये स्क्वायर फीट के अंदर मिल जाएगा। और अगर ग्रेनाइट की हम बात करें तो लगभग आपको साढ़े तीन सौ से लगा के चार सौ रुपये के आसपास में स्क्वायर फीट में ये ग्रेनाइट भी आपको मिल जाएगा। और टाइल्स की हाँ अगर हम बात करते हैं तो टाइल्स अगर आप फ्रंट की लेते हैं जैसे डिज़ाइन के अंदर या कुछ और के अंदर, तो आपको जो टाइल्स की रेट स्टार्टिंग होती है वो बीस रुपए से लगा के आपको पैंतालीस पचास रुपए स्क्वायर फीट के अंदर अच्छी से अच्छी क्वालिटी की टाइल्स मिल जाएगी। अब मैं आपको पूरा फ्रंट दिखाता हूँ थोड़ा दूर से। तो इस प्रकार से ये फ्रंट दिखता है दोस्तों। अगर आपको हमारा आज का वीडियो पसंद आया है तो आप इसे लाइक करें, अपने दोस्तों में आगे शेयर करें। अगर आपको इसी प्रकार के और भी वीडियो देखने हैं दोस्तों तो आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए दोस्तों आपसे फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।